गुड मॉर्णी डियर स्टूडेंट आज हम क्लास 11 के मेस के जो बचे हुए हमारा जो बचे हुए टॉपिक से वो करते हैं क्लास 11 सब्जेक्ट अब इस से पहले हम लोग ने वेंट जाइग्राम्स क्या होते हैं वो पड़े थे इसके बात यूनें ऑप सेट आज हमारा रहता एंटर्सेक्शन और सेट अज हम इंटर्सेक्शन और सेट के बारे में पादेंगे जब कभी भी हमारे पास दो सेट हो दा इंटर्सेक्शन और सेट intersection of set A and वार पस्ट दो से रो से A and set B, is the set of all is the set of all, sets of all elements which are common to foreign B, is the set of all elements which are common दोनों में common हो, which are common to both A and B, for example मेरे पास exit A है, इसमें मैंने 2, 4, 6, 8 ले लिया, कोई भी element, अब आपने साबसे भी ले सकते हो, दूसरा set है मेरे पास, मैं इसमें element ले रहा हूँ, 6, 8, 10, 12, चलो 12, 10 ले ले ले, ठीक, ये set, अब हमें इन दोनों का क्या निकलना, intersection निकलना, intersection A, intersection को हम, उल्टे U से denote करते हैं, ठीक, A, intersection B, equal to, अब यहाँ पर पहले, आप ये, सबाज दीजिए, की बैए, वो, दो सेट, जिनका intersection निकलने के लिए, हमें क्या होना चाहिए, दोनों, बोद A, N, B में common होना चाहिए, इसका मनलब हमारा common कौन कौन सा है, यहाँ पर 6, यह 6, यहाँ पर 8, 8, 6 और 8 हमारा क्या आई है, intersection आई है, ठीक, अगर इसको मैं वें डियाग्राम से बना दूँ, तो अब ऐसे कर लिजिए, ठीक, 2, 6, 10, 2, 6, 10, 4, 8, हम लोग 12 मानने हैं, ठीक, अब हमारे पास यह वाला क्या थे, पहले एक सेट था, ठीक, यह सेट हो यह, अब इसके बाद दूसरे में देख लिजिए, 6, 8, 10, 12, यह, अब यहाँ पर देख लिजिए, यह हो यह आपका एंटरसेक्शन, एंटरसेक्शन, यह दोनों में कौन जा रहे थे, ठीक, यह वाला पॉर्चन, यह हो यह आपका यह है, कि भाई मेरे पास, एक सेट हो, 1, 3, 5, 7, और दूसरा कोई और एक सेट हो, भी, इसमें में ले रहाओ, 4, 2, 6, 8, यह ले ले, आप हमें क्या निकाल ले, इन दोनों का एंटरसेक्शन, निकाले, क्या निकालने, एंटरसेक्शन, एंटरसेक्शन, बी, यहाँ पर इनका मलब, इंपीटी हो या, 5, यह हो या, इनका इंटरसेक्शन, अगर इसको हम, अब यहाँ पर देख लिजे, जब कोई भी, दो सेट का इंटरसेक्शन, निकाल के, इंपीटी आते है, उसे हम क्या कहते है, इसे हम क्या कहते है, इसे हम क्या कहते है, इसे हम क्या कहते है, तो आप ऐसा कर लीजिए यह हो यह हमारे rectangular shape ठीक हमारे पास एक set A था दूसरा set हमारे पास क्या था B दोनों का intersection क्या रहे थे 5 दोनों में कुछ common नहीं आ रहे थो ऐसे बनेगा यह हमारे universal set यह A मानलो यह D मानलो ठीक दोनों का कुछ common नहीं आ रहे इसका मनलब यह 5 आई है ठीक यह हो यह आपका intersection के उपर a case अब इसके बाद हम properties पढ़ते हैं intersection के intersection के properties और unit दोनों same ही है मागर इनका sign change होगा जैसे कि हमारे plus minus का sign change हो तो वह इसे यह भी change होगा properties of intersection properties of of intersection of set intersection of set ठीक अगर मेरे पास a intersection भी हो इसको हम भी intersection a भी कर सकते हैं इसे हम क्या कहते हैं committative property committative committative लाग का होगा property का committative लाग यह होगा अगर मेरे पास a intersection भी हो then intersection of c हो या मेरे पास ऐसे हो a intersection b intersection c हो इससे हम चाह कहते हैं और या यह हो इसे हो इसे हो अब यह intersection 5 equal to अगर में कोई भी set और inpt का intersection लेता हूं तो फिर हमारा intersection में दोनों में का हुँम मान क्या हैंगे 50 MPT धीक या मेरे पाद दुसरा हूँ universal सेट का मैं intersection करता हूँ एक सेट से इसका इंटर्सक्षिन करने के बाद हमारा सेट के आएंगे equal to A intersection विभा है universal सेट इंटर्सक्षिन और और फोई भी हम एकसेड ले लेते हैं equal to क्या आएंगे a आएंगे equal to ये ए ठीक law of you केते हैं law of you इसे law of five केते है law of law of five ठीक ये होगी हमारा दूसरा property अब इसके बाद एक important property आता है उसे हम क्या केते हैं Distribate you Distribate you इसमें हमारा देखलीजिए मैं करता हूँ A intersection of B Union C अगर इसको हम expand करें तो A intersection of B तेरे इसके इसके सार intersection इसके बसी के साथ इसके बाद हमारा दूसरा एक प्रॉपर्टी आता है दूसरा प्रॉपर्टी ए यून बी intersection of C अब इसमें हम लोग ने क्या किया यून को intersection इसके से चेंश करें यहाप फिरके से एंगे ए यून बी एंटर्सेक्शन ए यून ओफ C यह हूँ यहामरा दूसरा प्रॉपर्टी तिक अच्छा अब यहाप देखिलेजी देखिलिए आप हम लोगने पहले देखिले में क्या किये थे intersection distribute और union कर दिये थे एंटर्सेक्शन distribute और union हमने intersection को distribute कर दिया किस के ओपर distribute और union के ओपर ठीक यून देखो आप या तो डरेक यू ऐसे भी दिख सकते हो ठीक आप इसके बाद इसको आगर हम वेन डियाग्राम से देखा दे तो आपको यह वाले properties पहला वाले properties आप देख लीजिए हमारे पास a b sorry यह छोटा सा हो यह b यह मालों आपका c अब यहाँ पर देख लीजिए हम लोगने पहले क्या यह थे कहांगे a intersection b union c a intersection of b union a intersection of c यह a माल लिया यह b यह c ठीक अब हम लोगने क्या किये थे a intersection of b intersection मलब यह वाला दोनों में क्या आएंगे common ठीक अब इसके बाद a intersection b तो यह हो यह union of a intersection c a intersection c का कौन सा वेली आएगा हमार a intersection c a intersection c का यह पोर्चान आएगा यह b का हो यह intersection c ठीक पहला यह हो यह intersection c का और यह हो यह a intersection डिका यह इसका मालब यह हुआ a intersection b union a intersection a intersection b union of c ठीक b union of c अब आएसे भी लिख सकते हो ठीक यह होगा आपका कौनसा प्रोपर्टी दूसरा प्रोपर्टी आप आपने से यहां पर चाहिए करो ठीक अब इसके बाद हम क्या करते हैं आपका और एक प्रोपर्टी आपका बाच चाहते हैं वह है difference of set लास्ट वाला है यह हमारे इसके बाद हम exercise start कर देते हैं difference of set difference of set ठीक अच्छा आप मेरे पास एक set है for example one two three four five six seven one eight nine ten यह मेरे पास एक सेरी दूसरा और एक सेरी two four six eight मैंने ले लिया यह यह एलेमेंट से ले लिया एक ही इनना एलेमेंट बी का one से लेंट यह एलेमेंट बी में अब हमें A माइनस B करना है A माइनस B आप क्या करोगे A माइनस B में सेट A से सेट B के ऐलेमेंट्स को क्या कर दोगे हटा दोगे सेट A से सेट B के ऐलेमेंट्स को आप क्या कर दोगे हटा दोगे सेट A से सेट B के ऐलेमेंट्स को जब हटा दिया यहाँ पर 2 है, 2 को हटा दिया, ठीक, इसके बाद 4 है, 4 को भी हटा दो, यहाँ से 6, 6 को भी हटा दो, 8, 8 को भी हटा दो, 10, यहाँ पर 10 को हटा, फिर A में कौन सा element बचा, 1, 3, 5, 7, 9, यह हो गया आपका A-B, इसी तारीके से B-A, आप करो यह, देखो, हम लोगों ने set A से set B के elements को हटा दिया, अब हमें क्या करना, set B से set A के elements को हटा देना है, set B से set A के elements को, जब हटा दिया तो 2 भी हट गिया, 4, 5, 6, 8, 10 भी हट गिया, हमारे पास बचा क्या, 5, ठीक, यहाँ गया, आपके पास यह बचा, अगर A-B, B-A, A intersection अगर B, For example, मैं A intersection B, A intersection B, A intersection D, अब यहाँ पर दिख लिजे, ठीक, A intersection D, A intersection D, A intersection B में हमारे पास क्या क्या आ रहे, हमारे पास आ रहे, हमारे पास आ रहे, दोनु में common क्या है, 2 है, 4 है, अच्छा, 6 है, 8 है, और उसकी बाद 3 है, यह, ठीक, अब, A intersection, B, ठीक, यह, अगर A-B, आप इसका intersection करते हो, A intersection B के साथ, और B-A intersection करते हो, A intersection B के साथ, वो हमेशा क्या होंगे, आपका, Disjoint Set होगा, क्या होगा, Disjoint Set, A-B, intersection of A intersection of B करते होंगे, हमेशा क्या हैंगे, 5 हैंगे, वो, उससे हम क्या केते हैं, Disjoint Set केते हैं, ठीक, यहाँ पहले लिजिए, Disjoint Set, ठीक, यह होगा, अगर आप इसको वेंड डियाग्राम से देखा होगे, तो, आप ऐसे करोगे, यह, A होगा, यह, B होगा, ठीक, यह हमारा A, यह, B, यह universal Excel होगा, हमें क्या करना था, A-B, A-B, अब पहले हम A-B करते हैं, जिनने भी Set A में से Set B के element को हम क्या कर देते थे, हटा देते थे, यह होगा, यह आपने हटा दिया, ठीक, इसके बाद A-B करते हैं, हम B का element को क्या करते थे, हटा देते थे, यह होगा, आपके पास बचा क्या, यह, जो आएंगे, A intersection B आएंग पास B-A होगा, चीक, अब इसका थोड़ा, आप क्या कर लिजे, इसका एक, definition लिख लिजे, Set of element, which, belong to A, to A, but, does not, does not, belongs to B, अगर A-B करते हैं, हमें यह करना है, क्या है, Set of elements, which belongs to A, but, does not, belongs to B, ठीक, यह होगा, आपका difference of set, आज के लिए इतना, कल से हम exercise start कर देते, उससे पहले एक बात सुन लिजे, exercise for 1.4 का आप को, जिनने भी कोशन्स आते हैं, आज तक हम लोग उने जिनने भी, introduction parts में पढ़े हैं, उसी के बैस पर सारे कोशन हैं, जिनने भी कोशन्स आते हैं, आप आपने से करिए, चीक,